प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा 7 विज्ञान विषय में अध्याय 18 अपशिष्ट जल की कहानी के कुछ महत्वपूर्ण MCQ करने वाले हैं। जो बच्चे चैनल पर नए हैं और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास का पहला प्रश्न, अकार्बनिक अशुद्धियाँ कौन कौन सी होती हैं? तो प्यारे बच्चों, न तो नाइट्रेट में कार्बन है, न फॉस्फेट में कार्बन है, न धातुओं में कार्बन है, तीनों ही अकार्बनिक हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। मल व्यवस्था में मेन होल सामान्यतः कितनी दूरी पर होता है? तो प्यारे बच्चों 50 से 60 मीटर की दूरी पर होता है। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही है। अपशिष्ट पदार्थों की उत्पत्ति किसका परिणाम है? तो मानव के क्रियाकलापों का भी परिणाम है, सामाजिक क्रियाकलापों का भी परिणाम है। तो ऑप्शन नंबर तीन यानी क और ख दोनों इसका बिल्कुल सही होगा। कार्बनिक पदार्थ कहाँ विसर्जित किए जाते हैं? तो प्यारे बच्चों ये देख सकते हैं आप, समुद्र में, नदी में, भूमि में, उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। कार्बनिक पदार्थ समुद्र में, नदी में और भूमि में विसर्जित किए जाते हैं, तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। घरों और सार्वजनिक भवनों को स्वच्छ जल की आपूर्ति किसके द्वारा की जाती है? तो प्यारे बच्चों नल द्वारा, पाइपों के जल द्वारा, नदियों द्वारा, कुओं द्वारा। तो पाइपों के द्वारा हमारे घर के अंदर स्वच्छ पानी की आपूर्ति होती है। तो ऑप्शन नंबर ख इसका बिल्कुल सही है। कार्बनिक अशुद्धियाँ कौन कौन सी होती हैं? मानव मल, जैविक अपशिष्ट पदार्थ, तेल, ये सारी कार्बनिक अशुद्धियाँ हैं। तो चौथा इसका सही हो जाएगा उपरोक्त सभी। तो आगे है जल जनित रोग का नाम आपको बताना है। मेनिंजाइटिस भी जल जनित है, हेपेटाइटिस भी जल जनित है और पेचिस भी जल जनित है। तीनों रोग जल के कारण से हो सकते हैं। तो उपरोक्त सभी चौथा आंसर इसका सही है। हैजा और टाइफाइड आदि रोग उत्पन्न करने वालों को क्या कहते हैं? तो प्यारे बच्चों हैजा और टाइफाइड होता है वो जीवाणु से होता है। तो ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही है। आगे अपशिष्ट जल के उपचार में क्या सम्मिलित होता है? तो प्यारे बच्चों अपशिष्ट जल के उपचार में भौतिक, रासायनिक और जैविक तीनों ही प्रक्रम इस्तेमाल होते हैं। तो उपरोक्त सभी चौथा ऑप्शन इसका सही है। आगे है मानव जाति विशेषकर ग्रामीण बालिकाओं व महिलाओं के लिए गंभीर समस्या है। जल लाने के लिए पैदल चलना, समानता, निर्धनता, उपरोक्त सभी। तो गंभीर समस्या क्या है? जल लाने के लिए बहुत दूर तक पैदल चलना। तो ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही है। आगे है स्वच्छता की स्थिति को सुधारने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? स्वच्छता की स्थिति को सुधारने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? सेफ्टी टैंक, रासायनिक शौचालय, कंपोस्टिंग पिट। तो उपरोक्त सभी तीनों का ही इस्तेमाल करते हैं। तो चौथा ऑप्शन इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे स्वास्थ्य संकट का एक कारक क्या है? अनुपचारित मानव मल, क और ख दोनों। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही हो जाएगा, क और ख दोनों अनुपचारित मानव मल होता है, आप चित्र में देख सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका बिल्कुल सही है। आगे है स्वच्छता की कमी और संदूषित पेयजल स्वच्छता की कमी और संदूषित पेयजल किसका कारण बनते हैं? तो प्यारे बच्चों, रोग, बीमारी, टाइफाइड, मलेरिया। तो स्वच्छता की कमी और संदूषित पेयजल पीने से हमें रोग हो सकते हैं। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही है। भौमजल के लिए जल का स्रोत कौन सा है? कुओं, ट्यूबवेलों, झरनों। तो भौमजल तीनों तकनीकों से हम निकालते हैं, तो ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल सही है। आगे है, विश्व में लगभग कितने लोगों को सुरक्षित पेयजल उपलब्ध नहीं हो रहा? तो लगभग एक अरब लोग जो हैं उनको पेयजल उपलब्ध नहीं हो रहा। आगे है, भारत किस वर्ष भारत सरकार ने सब स्वच्छ भारत के नाम नई मुहिम शुरू की? तो प्यारे बच्चों, वो शुरू करी थी 2016 के अंदर। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही है। अनुपचारित मानव मल से किसका प्रदूषण हो सकता है? जल का भी हो सकता है, मृदा का भी हो सकता है, क और ख दोनों, तो दोनों आ जाएंगे, जल और मृदा दोनों, क और ख। आगे है, सड़कों पर बिखरे कचरे या अपशिष्ट पदार्थों पर क्या पनपते हैं? रोगवाहक मच्छर भी पनपते हैं, मक्खियां भी पनपती है, अन्य कीट भी पनपते हैं, तो उपरोक्त सभी, चौथा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। वाहित मल में सम्मिलित क्या होता है? तो उद्योगों का अपशिष्ट जल भी होता है, अस्पतालों में कार्यालयों का अपशिष्ट जल भी होता है, वर्षा का जल भी होता है, तो चौथा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। शिविर का प्रमुख कार्य क्या है? तो शिविर का प्रमुख कार्य मल विसर्जन की व्यवस्था। क्या है? मल विसर्जन की व्यवस्था। आमपक से कौन सी गैस बनाई जाती है? ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, जैव गैस, water गैस। तो प्यारे बच्चों, आमपक जो होता है उससे जैव गैस बनाई जाती है। ऑप्शन नंबर तीन इसका बिल्कुल सही है। आगे है, आमपक क्या है? तो दूषित जल में विद्यमान जो ठोस अशुद्धियां जो होती हैं, जो तली में बैठ जाती हैं, वो होता है आमपक। ऑप्शन नंबर बीस का सही है। दूषित जल जनित रोग नहीं है, हैजा, पेचिस, मलेरिया, पीलिया। तो हैजा भी दूषित जल से होता है, पेचिस भी और पीलिया भी। मलेरिया मच्छर से होता है, तो ऑप्शन नंबर तीन नहीं है। आगे है, संयुक्त राष्ट्र ने 2005-2015 को खालिस चुना खालिस्तान के लिए, तो जीवन के लिए जल के लिए चुना, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही है। प्रतिवर्ष विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो प्यारे बच्चों, वो 22 मार्च को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही है। वाहित मल में मिली कार्बनिक अशुद्धि नहीं है। मानव मल, नाइट्रोजन युक्त पदार्थ, तेल, यूरिया, तो मानव मल में भी कार्बन है, नाइट्रोजन युक्त पदार्थ जो है वो कार्बनिक अशुद्धि नहीं है। वातन होता है जल में वायु का प्रवाह। जल में वायु के प्रवाह को क्या कहते हैं? वातन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही है। आगे है, जल को शुद्ध करने वाले दो जीवाणु करने वाले सहायक जीवाणु को मार देते हैं, पेंट, विलायक, कीटनाशक व मोटर तेल, तो उपरोक्त सभी ही जीवाणुओं को मार देते हैं। वाहित मल संयंत्रों के चारों ओर कौन कौन से वृक्ष लगाए जाते हैं? यूकेलिप्टस के वृक्ष लगाए जाते हैं, तो ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही है। आगे है, शुष्क आपक क्या किस काम आता है? तो ईंधन के, खाद के गड्ढों को भरने में उपरोक्त सभी, तो खाद के काम आता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही है।
मृदा के रंध्रों को बंद करने के लिए उत्तरदायी क्या है? रसोई घर का कचरा, कीटनाशक, रुई, वसा। तो वसा जो तेल हम नालियों में बहाते हैं वो मृदा के छिद्रों को बंद कर देता है। अनुपचारित मानव मल के प्रदूषण से होता है, जल प्रदूषण भी होता है, मृदा प्रदूषण भी होता है, वायु प्रदूषण भी होता है, तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर होगा। आगे है, मल विसर्जन के लिए उपयुक्त स्थान क्या है? नदी के किनारे, खेत, रेल की पटरियों के किनारे, ये तीनों गलत हैं। शौचालय है उचित स्थान, ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। जागरूक नागरिक का क्या कर्तव्य है? स्वायत्त संस्थाओं को विषम परिस्थितियों के रूप में आग्रह करने का, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही है। आगे है, सक्रियत आंपक लगभग प्रतिशत जल होता है, तो वो सतानवे प्रतिशत होता है। कितने प्रतिशत होता है? सतानवे प्रतिशत। आगे है, तो आज की क्लास में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।